Hi everyone, this is Victor Bharadwaj and friends, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि लाइक जो cbse ने जो डेट शीट जारी की थी उसमें एक बहुत मेजर चेंज आई है, मतलब एक बहुत बड़ी चेंज आई है। तो वही चेंज एंड अपडेट के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे एंड मैं आपको बताऊंगा कि वो अपडेट क्या है जो cbse ने जारी की है। लाइक जो डेट शीट है उसमें एक चेंज आई है, तो उसी के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, करेक्ट। तो अब हम लोग समझते हैं कि लाइक जो cbse ने जो डेट शीट जारी की है, न्यू डेट शीट रिवाइज करके, उसमें बड़ी चेंज क्या आई है, ठीक है। तो यार उसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप क्लास टेंथ में हो और अगर आप क्लास टेंथ में ये वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको ये बता दूं कि cbse ने कोई भी बहुत मेजर चेंज नहीं की है क्लास टेंथ के डेट शीट में। मतलब अगर आप क्लास टेंथ में हो, जो टेंथ की डेट शीट थी, करेक्ट, जो टेंथ की डेट शीट थी उसमें cbse ने कोई चेंज नहीं किया है, ठीक है, उसमें cbse ने कोई चेंज नहीं किया है। मतलब जो प्रीवियस वाली डेट शीट थी वही आपकी डेट शीट है, ठीक है, उसमें कोई चेंज नहीं आया है। अब अगर हम लोग बात करें क्लास ट्वेल्थ की, ठीक है, तो क्लास ट्वेल्थ की डेट शीट में हुआ क्या है इसे अब हम लोग समझते हैं। क्लास ट्वेल्थ की डेट शीट में लाइक जैसे कि जो एग्ज़ाम चार अप्रैल को होने वाली थी वो चार अप्रैल के एग्ज़ाम को शिफ्ट करके सत्ताईस मार्च कर दी गई है, करेक्ट। मतलब जो आपकी एग्ज़ाम चार अप्रैल मतलब फोर्थ अप्रैल 2023 को ये एग्ज़ाम होने वाली थी, ये एग्ज़ाम को शिफ्ट करके आपको 27 मार्च कर दी गई है, ठीक है। तो यही एक cbse ने एक मेजर चेंज की है अब मतलब जो डेट शीट में क्लास ट्वेल्थ के लिए कि लाइक जो आपकी एग्ज़ाम होने वाली थी फोर्थ अप्रैल को, वो एग्ज़ाम को शिफ्ट करके ट्वेंटी सेवेंथ मार्च कर दी गई है। तो यार यही एक चीज़ थी क्लास ट्वेल्थ के लिए कि जो आपकी एग्ज़ाम थी यही चेंज कर दी गई है। और एज सच क्लास टेंथ के लिए कोई भी मेजर चेंजेस नहीं आए हैं, जो आपकी डेट शीट थी वही डेट शीट है, ठीक है। तो यही एक अपडेट थी यार आप लोगों के लिए। आप लोग अगर क्लास ट्वेल्थ में हो तो ये चीज़ आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है। और यार अगर आपको अगर लेटेस्ट वाली रिवाइज्ड अगर आपको डेट शीट चाहिए तो आप cbse के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, या अदरवाइज आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके भी डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे आपको जो डेट शीट है उसकी लिंक मिल जाएगी। तो इसलिए यार आप लोग डाउनलोड कर लेना एंड उसमें देख लेना कि लाइक जो डेट शीट है उसमें जो ये चेंजेस हुए हैं कि फोर्थ अप्रैल के एग्जाम को शिफ्ट कर दी गई है ट्वेंटी सेवेंथ मार्च में, ठीक है। एंड आप जब डेट शीट ओपन करोगे तो वहां पे आपको दो कॉलम मिलेंगे, ठीक है, दो बॉक्स। जो फर्स्ट बॉक्स ओपन होगी ग्रीन कलर की होगी, वो जो ग्रीन कलर की बॉक्स होगी वो क्लास टेंथ के लिए है। एंड जब आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो स्क्रॉल डाउन करने के बाद में आपको एक पर्पल कलर की बॉक्स अपीयर होगी, तो वो जो पर्पल कलर की बॉक्स अपीयर होगी वो होगी क्लास ट्वेल्थ के लिए, ठीक है। वो पर्पल कलर की नहीं तो पिंक कलर की होगी, ठीक है, वो बॉक्स। तो यार मैं होप करता हूं कि आपको आज की ये अपडेट एंड न्यूज़ सुन के अच्छी लगा होगा, और अगर ये बेनिफिशियल आपके लिए होगी देन आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हो देन चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और साथ में बेल आइकन को भी हिट कर देना आप लोग, क्योंकि इसी तरह के वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। So keep loving, keep supporting and thank you for watching our video.